आपको पढ़ने हैं और उनका रेविव यह रेविव या आपको एक व्यू दे दिया जाएगा कि और कहां से आपको प्रचिस करना यह सारी चीज भी मिल जाएंगे तो इस वीडियो के तीन है पहला कि कौन से क्लास के पढ़ने हैं तो तीसरा आपके लिए प्रचिस आपने टाइम के अकॉर्डिंग जब भी एक्जाम दे रहूंगों उसके साफ से देख लेंगा कि क्लियर हो जाएगा लेकिन उससे पहले आपको इक चीज वजा दू हूं हमारा यह हमारा सेकंड चैनल है लेकिन इससे पहले हमारा पहला चैनल है के जीएम मिशन जिस क्या है आपको नोट्स कैसे बनाने हैं है और आप वहां पर जाके इनको आराम से देख सकते हैं अगर आप हमारी वीडियो को आज से चार-पांच दिन बात देखने हैं तो हमारी चैनल पर उसी चैनल पर यूपे सीरीज पार फिफ्टी टू आ जाएगा इस वीडियो को दे इसमें यह एडवांस लेवल के इसमें यानि कि पूरा का पूरा बताया जाएगा यह जितने पार्ट हैं 6, 11, 12, 28 और और चोटी मोटी जो चीज़ हैं सब को कममाइन करके पार्ट 52 को जाके आप देख सकते हैं अब बात करते हैं NCRT आपको old पढ़ने है या new पढ़ने है त और दूसरी बात आपके पास proper time है दो, तीन, चार साल है जैसे आप 11, 12 में है या अपनी graduation first year में है proper time है तो आप old NCRT से start करो फिर new पे मतलब चले जाना उसके बाद में standards फिर notes वागर जो ही पढ़ते है new देखिया new में difference कहा है या आपके थोड़ी सी exam orientation के साथ में अच्छी रहती है ऐसा नहीं कि आपको 100% exam orientation मिल जायागा ऐसा नहीं लेकिन exam orientation कौन सा UPC exam के लिए बहुत सही रहती है और आपके पास ज्यादा time नहीं है जैसे आपके पास एक साल है या दो साल भी है तो भी आप new से start करो टैंसल लेनी वाली बात है नहीं इतना clear होग आपके मैं ये क मैं आपको तोड़ दूँगा ये ब्रहम को आप इस चीज को decode करते हैं ये मेरा experience और मेरा खुद का open Ian है मैंने इसको 3 category में डिवाइड किया है पहला class 6 से लेके 8 तक की NCRT class 9 से लेके 12 तक की NCRT और class 11 12 तक की ये हालंके है तो इसके पार लेकिन इसके पीछे वज़ा है आप class 6 से लेके 8 तक की NCRT पढ़ें clear class 9 से लेके 12 तक की NCRT आपको एक अच्छी शुरुगात करनी है तो पढ़ें आप थोड़ा-थोड़ा किसी के बारे में थोड़ा जानते हैं मतलब देखे NCRT History, Geography, Economy, Policy इनके होती है न तो उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानते ह पढ़ने में मज़ा भी आया है आपको बच्पन से तो आप एंसे स्टार्ट करिए और थोड़े-थोड़े शॉर्ट में नोट्स बना लेजिए 6 से लेके 8 तक के NCRT बनाने के नोट्स की जरुवत नहीं है और आपका ये class 9 से लेके 12 तक के नोट्स बनाना है तो देखिए मैं आपको फिर बताया हूँ यूपी सीरीज पार्ट 12 मैंने बहुत अच्छे से बताया है नोट्स कैसे बनाना है पार 28 मैंने खुद के नोट्स दखा दिये हैं तो एक ही वीडियो में सारी चाहीं क्लियर करूंगा तो आप बोलेंगे किसा रिविव कर रहे हैं या पर फूरा जयां पर बता रहे हैं तो आप उन सारी वीडियो गागा देख सकते हैं क्लास 9 से लेकर 12 तक के नोट्स कैसे बनाने सब बताया है ठीक है और यह आपके 9 से लेकर 12 तक के NCRT important होती है अब उनके लिए जिनके पास बिलकुल टायम नहीं है या बिल्कुल NCRT कम ही पढ़ना चाह रहे हैं तो उनके लिए एक चीज़ बता दूँ Class 11-12 की NCRT Most important NCRT होती हैं इनको आप बिल्कुल छोड़ नहीं सकते और इनके भी आपको short notes बनाने होंगे मैं उम्मीद करता हूँ यतना आप समझ गयोंगे जोब प्रोफेशन वाले एस्परेंट हों तो 11-12 वाली NCRT पढ़ना ठीक है और इन सब के लिंक आपको description मिल जाएंगे वीडियो पर एक लाइक एक कमेंट और एक शेर कर देना ठीक है शेर आप जितना करें वो तना बढ़िया है क्योंकि थोड़ा सा सपोर्ट यह उत पढ़ती है किसी भी चैनल को स्टार्ट करने में और अगर आपको Ode NCRT का रिव्यू चाहिए ठीक है Ode NCRT का रिव्यू चाहिए तो कमेंट करके बताना उनका रिव्यू भी आपको मिल जाएगा चैनल पर नहीं तो चैनल को सिस्क्राइब करें और सबसे इंपोर्टन बात दूसरे चैनल पर जाकर जो वीडियो में रिकमंड करें आपको पार्ट 6, 11, 12, 28 उनको जाकर देख सकते हैं मैं अमीद करता हूँ वीडियो में देखे हैं अगर आप UPSC की बुक्स को या नोट्स को परचेस करना चाहते हैं या हमारे वर्ट सब्वर्ट में जोइन होना चाहते हैं या टेली गूर्व में जोन होना चाहते हैं तो आपको उनके लिंक में लिया जाएगा आप description को ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा ठीक से check out किया करें आपको सारी information उसे मिल जाती है इसके साथ ही आपको एक important बात बताना चाता हूँ अगर आप 2021 स्मार्ट रश्री के साथ करना चाहते हैं तो हमारे चनल के mentorship course को को जोइन करिए यह कुर्स जन्वारी 2021 से जून 2021 तक यानि 6 महीने के लिए है आपको इसमें hand holding support मिलेगा इसके 10 benefits हैं आपको इसका रहे हैं डिटेल में इन फर्मेशन चाहिए तो करता हूँ अपने चैनल को subscribe तो करी लिया होगा और अपनी राय को comment box में बताना जरूर इसके साथ इस वीडियो के हम समाप्त करते हैं जय हैं